देवों के देव महादेव की पूजा अर्चना से सकल मनोरत पूर्ण हो जाते हैं ये ऐसा पर्व है कि इस दिन शिव की पूजा करने से ग्रै दोश भी खतम हो जाते हैं महाशिवरात्री चाहे श्रावन मास्की हो या फिर फालगुन की दोनों का सार एक ही है भोलेनात की उपासना और अरादना करने का श्रावन और फालगुन दोनों महीनों भगवान शिव शंकर की पूजा अर्चना के नाम होते हैं दोनों महीनों की महाशिवरात्री पर्व पर शिवालियों में जल भी शेक किया जाता है अब फालगुन मास की महाशिवरात्री है शाश्त्रों में बताया गया है कि इस परव पर शिव की पूजा अर्चना करने से ग्रेहों का परभाव भी समाप्त हो जाता है सिधार्थ नगर से आरपी जोशी की रिपोर्ट अब बता है अवान शूद